हाई पैरेंट्स कैसे आप लोग क्या आपका बेबी भी छे मेने का होने वाला और उसकी विनिंग जर्णी सॉलिड वाले स्टार्ट होने वाले और आप सोच रहे किया समालने कैसे करेंगे किन-किन चीजों की जर्रत होगी तो आज मैं आपके साथ तीन ऐसे प्रोड़क्ट श पहले क्या होता था हम लोग कुकर में यूज करते थे तो कुकर में यूज विली फ्रूट वगेरा बॉल नहीं करना चाहिए उसके निट्रिशनल वैल्यू एदम कम हो जाती है और अगार अब स्टीमर यूज करें तो बड़ा सा होता है छोटे से समान के लिए बड़ा सा ब परतन को क्लीन करो इसके लिए आपको बसे चौड़े मूब वाले ग्लास चाहिए और यह हैं ब्लेंडर चाहिए हैं ब्लेंडर को आशानी से ब्लीन भी कर सकते हैं बहुत इजी टो यूज है और बहुत अच्छी स्मूथ प्यूरी बन जाती है तो आप जरूर ले लीजिए तो यह 24-48 आवर्स अराम से चल जाएगा और बेवी के लिए बेस्ट होता है यहां पर मैं जैसे अप्रिकोट की प्यूरी बना रही हो अराम से प्यूरी बनाओ स्मूथ प्यूरी बनती है और एजी टो क्लीन है तो कोई टेंशन की बात नहीं है तो यह तीनों चीज बहुत अच्छी है खास करकि बेवी के विनिंग के लिए और मुझे ने पहले बेवी में उतना पता नहीं था तो मुझे बड़ी मुश्किल होती थी पर मुझे जब सेकेंड बेवी में पता चला तो मैंने यूज के और मेरी लाइफ थोड़ी एजी हो गई तो मैं सोची आप वीडियो अच्छी लगी होगे अगर ये वीडियो लगी तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करेगा मिलते नेक्स वीडियो में तब ते के लिए रादे रादे बाई बाई